कावित रो तो पटना उचन नियाले से एक बड़ी ख़वर निकल का पता दे कि आज 20 जुलाई 22 को पटना उचन नियाले में मुख्य नयाधीस की बेंच में है कोट नमबर एक के अंतरतरते के संखिया 30 जो कि परविकनकारी सिक्षक महा संखिय द्वारा दैर किया गया था इस इस आज का कि आज सुनवाई हुई और इस सुनवाई में क्या कुछ कहा गया है आपको पता दे कि मुख्य नयाधीस ने सरकार को फटकार लगया है सरकार की ओर से महधिवक्ता प्रसांत कुमार साही एवं अपर मुख सचियू सिक्षा विवाग के के पठक की और चैन याले के बरिष्ट अधिवक्ता स्री मीतुंजे कुमार एवा मुन की टीम के द्वारा कोट रूम में अपनी बात रखी गई और वे सभी मौजूद थे इनकी दलिलों को सुनने के उपरांद मुख नयाधिस ने यह टिपनी किया कि अनुवंध कर्मियों द्वारा जांच उपरांद जो करवाई की जा रही है वह सहीं नहीं है सरकार की ओर से इस विवाद खारिच करने की मान को बार बार की जा रही थी परन्तु मुख नयाधिस ने सभी बिंदोप और सहंता से वहस को ले करके केस को सिंगल बेंच में ट्रांसफर कर दिया है अब नयमूर्ति राजी उरंज की बेंच में अगली सुनवाई होगी जहां पर प्रतनकारी शिक्षक महासंग अपनी विद्वान अधिवक्तागन के द्वारा बहस को आगे बनाएंगे तो आपको बताते कि यह ख़वर परदेश मीडिया परभारी मीतिंजय कुमार के द्वारा एजनकाइद दी गई थी और बार बार तना साही फर्मान निकाला जा रहा है जो की कहीं से भी उचित नहीं है सांती सांत जो कनिये या अनुवन कर्मी हैं कमचारी उनके द्वारा शिक्षा ब्यवाग के स्कूलों की जाज करा जा रही है इस पर तिखी परकिरिया अपनाते हुए परतंकाई सिक्षक महासंग ने ये कदम उठाया है और परतंकाई सिक्षक महासंग अपनी बातों को कोट के माद्यम से सरकार तक पहुंचाना चाह रही है इसलिए सरकार के जो ये तना सही फर्मान है उसके खिलाफ ये केस दर्ज की गया था और इसमें की सुनवाई आज हुई है और सुनवाई में जो कुछ भी हुआ है उसको आप तक हमने पहुंचाया आगे जो कुछ भी होगा आपको इसी चैनल के माद्यम से ख़बर मेंती रहे करने के लिए चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद जय हिन जयवाद जय सिच्छाट